दोस्तों नमस्कार। आज Pakistan से जुड़ी हुई तीन खबरों पर हम चर्चा करेंगे विस्तार से, तफसील के साथ और पूरे तबसरे के साथ। पहली खबर है जो मुकाबला, जो मीटिंग होने वाली है रविवार को, यानी Sunday को दुबई में मीटिंग होने वाली है zaka ashraf साहब की और एसीसी Asian cricket council के प्रतिनिधियों की, वो बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरी Misba-ul-Haq की बात करें हम तो Misba-ul-Haq ने क्या कुछ कहा है Pakistan टीम के भारत आने को लेकर। और तीसरी बड़ी खबर है जो Galle में होने वाला है पहला cricket test match Sri Lanka versus Pakistan. जी हां, ये मुकाबला भी बहुत ही दिलचस्प होने वाला है। पहली चर्चा करते हैं पहली खबर पर, और खबर यह है कि zaka ashraf और उनके जो प्रतिनिधि हैं Pakistan cricket बोर्ड के, वो मिलने वाले हैं Asian cricket council के प्रतिनिधियों से इस रविवार को, यानी Sunday को। और इस Sunday में उन्होंने कई तरह की उनके मन में चाहत है, हालांकि बहुत कुछ ये कहिए कि जो Pakistan के pcb के जो पूर्व अध्यक्ष थे नजम सेठी, उनके साथ जो कुछ बातचीत विफल हो चुकी है उसको सफल बनाना चाहते हैं, और इसीलिए शेड्यूल को भी काफी देर समय से रोका हुआ है और एशियन नहीं तो एशिया कप का शेड्यूल कप का जारी कर दिया गया होता। और अब यहां पर श्रीलंका में एशिया कप को लेकर जो कुछ गतिरोध है, उन्होंने कहा है कि जो श्रीलंका में मुकाबले होने हैं वर्ल्ड एशिया कप के, उस दौरान तो बारिश होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। तो Pakistan चार से ज्यादा जो मैचेस हैं वो चाहते हैं कि वो ज्यादा से ज्यादा होस्ट करे, क्योंकि वो खुद उसका मेजबान है और मेजबान होने के नाते उसे चार से ज्यादा मैच मिलने चाहिए। इतना ही नहीं, Pakistan में आ, इसके अलावा और भी कई उन्होंने मांग की है इस तरह की कि श्रीलंका में एशिया कप के दौरान जो रेवेन्यू है आ, जो है वो बुरी तरह से प्रभावित हो सकता है। आ, जो अगर मुकाबले यूएई में आयोजित किए जाएंगे तो उससे अच्छा खासा रेवेन्यू बनेगा। और जो श्रीलंका में मुकाबले होने हैं उसमें भी Pakistan चाहता है, Pakistan cricket बोर्ड चाहता है कि वो रेवेन्यू उनको ज्यादा मिले उसमें, क्योंकि जितना तय कार्यक्रम है उसके हिसाब से उनको बहुत भारी नुकसान होने वाला है। उन्होंने कहा जो भारत ने कराया था एशिया कप, जो होस्ट था, जो उसको आमदनी हुई थी, उसके एक साल, इतने सालों के बाद तो दुनिया बदल गई है एक साल के बाद, लेकिन उसमें आमदनी उनको बहुत कम हो रही है। तो ये पहली खबर है। Asian cricket council कितना संतुष्ट होती है इस बात से, कितना राजी होती है इन मांगों को लेकर, क्योंकि मांगे कई तो बहुत जायज हैं, लेकिन सवाल उठता है कि ये सब मांगे अब क्यों की जा रही हैं, पहले क्यों नहीं की गई, नजम सेठी साहब क्यों सहमत हो गए थे इन सब बातों के लिए, ये सबसे बड़ा यहां पर सवाल है। दूसरी खबर से हम आपको रूबरू कराते हैं, वो है Misba-ul-Haq के आशय से आ रही है। 2012-13 में आपको याद होगा Pakistan की टीम भारत आई थी टी ट्वेंटी और वनडे की सीरीज खेलने के लिए। Misba-ul-Haq कप्तान थे, बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे थे वो उन दिनों, अच्छी खासी उन्होंने बल्लेबाजी भी की उस पूरे दौर में, और उन्होंने बहुत अच्छी बात कही है कि अगर Pakistan वर्ल्ड कप के लिए नहीं जाता है तो इससे निश्चित तौर पर वहां के ये फैंस के प्रति बहुत बड़ी नाइंसाफी होगी। उन्होंने कहा भारत Pakistan मैच का हर कोई बहुत ही बेसब्री के साथ इंतजार कर रहा है।
और अब समय आ गया है जब पाकिस्तान की टीम, उन्हें भरोसा है, उन्होंने कहा मुझे भरोसा है कि एक वक्त आएगा जब पाकिस्तान की टीम भारत आएगी और भारत की टीम पाकिस्तान जाएगी। ये स्थितियां आएंगी और जरूर आएंगी। उन्होंने कहा कि मैं इस मामले में बहुत पॉजिटिव हूं और इसको लेकर उन्हें कोई संदेह नहीं है। मैं भारत से खेला हूं, वहां की कंडीशंस जो हैं उन्होंने कहा कि बहुत हमें सूट करती हैं, पाकिस्तान को बहुत सूट करती हैं, ऐसा कहना है Misba-ul-Haq का। वैसे मैं यहां पर तारीफ करूंगा पाकिस्तान के पूर्व खिलाड़ियों की, कम से कम ऑफिशियल से अलग हटकर बयान दे रहे हैं, चाहे वो शाहिद अफरीदी हो, चाहे अकरम हो, चाहे आ, अब Misba-ul-Haq ही क्यों ना हो, और भी बहुत सारे पाकिस्तान के क्रिकेटर आ, पाकिस्तान टीम के भारत आने की वकालत कर रहे हैं, जो बहुत ही समझदारीपूर्ण फैसला है, आ, जो उनकी राय है। तीसरी बड़ी खबर है, Galle में टेस्ट मैच होने वाला है और Sunday को मैच, Sunday सुपर Sunday बनेगा या नहीं बनेगा ये तो पहले दिन के खेल से पता चलेगा, लेकिन ये पांच दिन का मुकाबला है, टेस्ट मैच है। और पिछली बार हम आपको याद दिला दें कि दोनों टीमों के बीच जो मुकाबले हुए थे दो दो टेस्ट मैचों के, उसमें एक एक से सीरीज बराबर रही थी और उस मुकाबले में जो Prabat Jaisuriya हैं उन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और रमेश मेंडिस ऑफ स्पिनर और Prabat Jaisuriya बाएं हाथ के स्पिन गेंदबाज, दोनों ने मिलकर जो है पाकिस्तान को जो बढ़त थी वो बढ़त को खत्म कर खत्म कर दिया था और सीरीज रही थी एक एक से बराबरी पर। वो मुकाबला जो है Galle Test जीता था श्रीलंका ने। तो इस तरह से पांच टेस्ट मैचों में जो है गॉल बहुत लकी रहा है Prabat Jaisuriya के लिए। पांच टेस्ट मैचों में ये खिलाड़ी जो है छियालीस विकेट अब तक हासिल कर चुका है और छह बार तो फाइव विकेट हॉल है। ये अपने आप में दर्शाता है कि ये खिलाड़ी का कितना बड़ा डोमिनेशन है और अकेले पाकिस्तान के खिलाफ दो टेस्ट मैचों में सत्रह विकेट हैं इस खिलाड़ी के नाम, तो इनसे जरा संभल कर रहना होगा। और दूसरा हमने आपको बताया रमेश मेंडिस, वो बहुत ही उपयोगी यूटिलिटी प्लेयर हैं ऑफ स्पिन गेंदबाजी में, और जिस तरह से पिछली बार उन्होंने नौ विकेट चटकाए थे Galle Test में और श्रीलंका को शानदार जीत दिलाने में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया था। इसके अलावा दिमुथ karunaratne, एक पाकिस्तान के लिए यह भी खराब खबर है कि दिमुथ karunaratne अब फिट हो गए हैं पूरी तरह से। ये जनाब खेलते हुए आपको दिखाई देंगे और ये हैमस्ट्रिंग इंजरी से अब पूरी तरह से रिकवर कर चुके हैं। इस खिलाड़ी का अगर पिछला हालिया परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे तो आप भी हैरान हो जाएंगे, क्योंकि पिछले सात टेस्ट मैचों में दो सेंचुरी हैं, चार हाफ सेंचुरी हैं इस खिलाड़ी की, और अब तो इन्हें निशान मधुशंका के मधुशंका के रूप में एक अन्य सलामी बल्लेबाज मिल गया है, एक ऐसा सलामी बल्लेबाज जिसने आयरलैंड के खिलाफ पिछले दिनों डबल सेंचुरी बनाई थी। तो जाहिर सी बात है कि ये दोनों सलामी बल्लेबाज तो हैं ही। और उसके बाद अगर हम देखें तो इनके पास जो है मिडिल ऑर्डर में एंजेलो मैथ्यूज हैं, चंडीमल हैं और कुशल मेंडिस तो हैं ही, तो मध्यक्रम भी काफी स्ट्रांग नजर आ रहा है। वही Pakistan की बात करें तो अब Pakistan को अपने तीन तेज गेंदबाजों की रणनीति को छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि स्पिन फ्रेंडली विकेट है Galle की, और यहाँ पर दो जो फास्ट बॉलर उतरेंगे, मैं, मैं तो यही समझता हूं कि शाहीन शाह अफरीदी जो कि करीब एक साल के बाद वापसी कर रहे हैं, कमबैक कर रहे हैं Pakistan team में, और साथ में नसीम शाह, ये दो तेज गेंदबाज आपको खेलते हुए दिखाई देंगे। और स्पिनर का जहां तक सवाल है तो मैं तो यही कहूंगा कि यहां जो है स्पिनर्स में नवाज हैं, सलमान आगा हैं और अबरार तो खैर तुरुप का इक्का है ही Pakistan team के पास। अबरार जिन्होंने चार मैचों में 28 विकेट चटकाए हैं और इंग्लैंड के खिलाफ तो हमें याद आता है मैच नहीं जिता पाए थे क्योंकि अकेला चना बाहर नहीं फोड़ सकता, उन्होंने 11 विकेट चटकाए थे उस टेस्ट मैच में इंग्लैंड के खिलाफ। और उतना इतना ही नहीं, आ, Mohammed Nawaz का परफॉर्मेंस अगर एक इंग्लैंड जो Galle Test में उन्होंने छह विकेट चटकाए थे उसको अगर छोड़ दें तो ओवरऑल परफॉर्मेंस टेस्ट cricket में एक औसत दर्जे का रहा है, एवरेज रहा है, कोई बहुत खास नहीं रहा है। तो ये थोड़ी सी जो स्पिन बॉलिंग की कमान है उसमें थोड़ी चुनौती रहेगी Pakistan के लिए, क्योंकि उनके दोनों जो स्पिनर्स हैं वो आला दर्जे के हैं। यहां पर अबरार आला दर्जे के हैं, लेकिन उनका इस्तेमाल इतना ज्यादा babar azam करते हैं कि वो कई बार बहुत ही जिसे कहते हैं बहुत असरदार साबित नहीं हो पाते। भाई एक कितना आप इस्तेमाल करेंगे उनका, टैलेंट की कोई कमी नहीं है उनमें, अगर उनको एक तुरूप के इक्के की तरह बीच बीच में इस्तेमाल किया जाए तो ये खिलाड़ी बहुत इफेक्टिव साबित हो सकता है। नवाज मैंने बताया टेस्ट मैच में बहुत ऑर्डिनरी बॉलर हैं, ठीक है, सामने खेलने के लिए मजबूर करते हैं, लेकिन जो जो उनका सीमित ओवर के cricket में, व्हाइट बॉल cricket में परफॉर्मेंस है, वैसा टेस्ट cricket में कम से कम नहीं है। Galle Test का एक टेस्ट को छोड़ दें अगर, तो वहां जहां इन्होंने छह विकेट चटकाए थे। इसके अलावा सलमान आगा, सलमान आगा जो है बेसिकली एक बैटिंग ऑलराउंडर है, बैटिंग उन्होंने सेंचुरी भी बनाई है पीछे, और बॉलिंग में मैं समझता हूं कि वो लेवल नहीं है उनका जो एक जो श्रीलंका की कंडीशंस का अधिक से अधिक फायदा उठा सके। इसके अलावा अगर हम देखें तो अगर बल्लेबाजी की बात कर रहे हैं, अब्दुल्ला शफीक बिल्कुल आउट ऑफ फॉर्म है, क्षमताओं की कमी नहीं है, कैपेबिलिटी बहुत जबरदस्त है, लेकिन अगर पिछले कुछ मैचों में देखें तो उनका परफॉर्मेंस बहुत ऑर्डिनरी किस्म का रहा है। नौ जो पिछली पारियां हैं उनमें एक भी हाफ सेंचुरी इस खिलाड़ी की नहीं है। और उसके अलावा शान मसूद को देखें आप तो शान मसूद की भी चौदह पारियां हो चुकी हैं जिसमें उनकी एक भी हाफ सेंचुरी नहीं है। लेकिन फिर भी मैं कहूंगा क्योंकि इस टीम में babar azam टीम का एक टीम की जान है, ताकत है, इमामुल हक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं और सरफराज की वापसी हुई है, वो बहुत शानदार वापसी हुई है, उन्होंने बहुत अपने आप को प्रूव किया है। और इसके अलावा सऊद शकील तो हैं ही। ये चार प्लेयर, चार बल्लेबाज किस्मत पलट सकते हैं। ये मध्य क्रम के बल्लेबाज और उधर जो है जैसे मैंने आपको बताया एंजेलो मैथ्यूज, चंडीमल और उसके अलावा जो मेंडिस है, कुशल मेंडिस, इनके बीच में एक अच्छी खासी टक्कर देखने को मिलेगी। तो मैच बहुत रोमांचक होने वाला है। पिछली बार तो एक एक से बराबरी पर रहा था, इस बार क्या होगा अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दें और इन तीनों खबरों के बारे में आपकी क्या राय है वो हमारे लिए ज्यादा मायने रखती है, उससे हमें रूबरू जरूर कराइएगा। नमस्कार, खुदा हाफिज।